नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं Competition Community में। और जैसा कि दोस्तों आप सब जानते हैं कि हम लोग जो आप लोग के लिए एक बहुत ही अच्छा प्रोग्राम लेकर के आए हैं, जिसके तहत हम लोग क्या कर रहे हैं कि हम आप लोग को जो अभी हाल ही में CGPSC मेंस का एग्ज़ाम हुआ है उसके जो पेपर आए हुए हैं, ठीक, उस सारे पेपर्स को एनालाइज करके आपको बताया जा रहा है कि उसकी आंसर राइटिंग कैसी होनी चाहिए थी, या आपने अगर आंसर राइटिंग उसका किया हुआ है तो वो कैसा किया हुआ है। तो इन सारी बातों को हम लोग क्या कर रहे हैं, आपको ये बताया रहे हैं कि अगर आपने वैसा ही या उसी कंडीशन पर आपने अगर एनालाइज किया है आंसर का, ठीक, तो आपने कैसा किया है, परफेक्ट किया है। और अगर जिन लोगों ने मेंस नहीं दिया है तो उनके लिए भी एक तरीके का ये गाइड है कि वो इस चीज़ को समझ सकें कि अगर फ्यूचर में हमें मेंस लिखना हो तो हमें आंसर राइटिंग कैसी करनी चाहिए, ठीक है। तो उसी तरीके से हम एक एक सब्जेक्ट को लेकर के, उसके एक एक पार्ट को लेकर के आपको क्या कर रहे हैं, उस सारे आंसर को आपको एनालाइज किया जा रहा है ताकि आप उसको अच्छे से समझ सकें। और अगर आपसे कहीं कोई गलती हुई है या ऐसा आपने नहीं लिखा है तो आप उस चीज़ को क्या करें, सीख सकें, ठीक है। तो इसी क्रम में आज का जो मेरा वीडियो है, आज का जो हमारा टॉपिक है वह है आपका CG mains paper analyse general study 5 और पेपर है आपका 7। कौन सा Paper-7 का Part-2 से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आए थे, Part-2 से जितने भी क्वेश्चन आए थे उन सारे क्वेश्चन को आज इस वीडियो के माध्यम से मैं एनालाइज करूंगा और आप इसको ध्यान से देखिएगा। देखिए, ये कोई मैं आंसर राइटिंग परफेक्ट नहीं बता रहा हूँ, क्यों? क्योंकि यहाँ पर ऐसा है कि हर किसी का आंसर अलग है, उसके कंटेंट अलग है। यहाँ पर मेन मैटर ये है कि मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से ये समझाना चाह रहा हूँ कि आपको ये पता होना चाहिए कि क्वेश्चन जो पूछा हुआ है आपने उसके अकॉर्डिंग आंसर लिया है कि नहीं। क्योंकि कई बार ऐसा होता है स्टूडेंट्स को कि वो पढ़ लेते हैं क्वेश्चन, उनको ऐसा लगता है कि हाँ आंसर हमें मालूम है और वो आंसर को डायरेक्ट लिख देते हैं, और जबकि उस क्वेश्चन को ढंग से नहीं पढ़ने के कारण वो पूछा कुछ और होता है और हम उसका आंसर राइटिंग कर कुछ और देते हैं। इसकी वजह से यहाँ पर क्या होता है कि नंबर कम हो जाते हैं। सब्जेक्टिव जो पेपर होते हैं इसका सबसे बड़ा रीज़न कम नंबर आने का ये होता है कि हम क्वेश्चन को शांत दिमाग से नहीं पढ़ पाते, और जब हम क्वेश्चन को शांत दिमाग से नहीं पढ़ पाते तो हमारा आंसर राइटिंग भी कैसा हो जाता है, उटपुटांग आ जाता है, ठीक है। और बाद में फिर हमें जब हमारा सिलेक्शन नहीं होता है, नंबर कम आते हैं, तो हम ये नहीं देख पाते हैं कि हमने पढ़ाई तो पूरी की है, हमने बहुत गंभीर और बहुत ही डीप पढ़ाई की है, मगर हमारा आंसर राइटिंग परफेक्ट ना होने के कारण हमें नंबर कम मिला। ठीक, ये मेन रीजन होता है। और CGPSC की सबसे बड़ी विशेषता ये है दोस्तों कि यहाँ पर ना अगर आपसे वो जो कोई क्वेश्चन किया है तो वो सिर्फ इतना चाहता है कि आपसे जो उसने क्वेश्चन किया है आप उसका केवल वैसे ही वैसे ही आंसर दे दीजिए। वहाँ पर आप किसी भी प्रकार का एकदम बोल्डनेस, मतलब बहुत भारी भरकम शब्दों का प्रयोग ना करें, ठीक है ना, सरल शब्दों में ही क्या कीजिए, उसको समझा दीजिए। ये इसका मुख्य रीजन होता है यहाँ पर CGPSC का। ये कोई यूपीएससी लेवल पर आंसर राइटिंग या बहुत ही ज़्यादा बहुत ही भारी भरकम शब्दों के प्रयोग से यहाँ पर सिलेक्शन नहीं है। यहाँ पर सिंपल थॉट ये है कि आपसे जितना पूछा गया है और जो पूछा गया है आप सिर्फ उसी को ही क्या कीजिए, आंसर राइटिंग कर दीजिए। आपको आराम से इसमें से में क्या मिल जाएगा, नंबर मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। और पहला ही क्वेश्चन से लेकर के, जैसे मैंने पहले वीडियो में बताया था पार्ट वन में जिस सीक्वेंस में हम चल रहे थे वैसी इस सेकंड पार्ट में भी हम चलेंगे। और यहाँ पर हम लोग उसी क्वेश्चन को, मतलब जो क्वेश्चन आए हुए हैं उसका एनालाइज करेंगे। और मैं आपको यहाँ पर एक तरीका बताने वाला हूँ कि क्वेश्चन जो पूछा हुआ है उसकी आंसर राइटिंग आपको कैसे करनी है। ठीक है, फिर इसके बाद हम थर्ड पार्ट पे भी आएंगे। ठीक, थर्ड पार्ट का भी एक वीडियो आपको मैं बताऊंगा कि उसमें से उसमें क्वेश्चन जो आए उसको आंसर राइटिंग कैसी करनी है। तो ओवरऑल आपके पास तीन पार्ट जब हो जाएंगे तो तीन पार्ट को अगर जिन्होंने मेंस दिया है वो उसको एनालाइज करें कि हमने हाँ वैसी हमने आंसर राइटिंग की है कि नहीं, और अगर जिन्होंने मेंस नहीं दिया है तो वो भी एक बार एनालाइज कर ले और ये देख लें कि फ्यूचर में जब हमको अगर मेंस लिखना हो तो हमें आंसर राइटिंग कैसी करनी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपन। ठीक, तो पहला है आपका खंड एक, सेक्शन एक से था, उत्तर की शब्द सीमा थी तीस और अंक थे दो। तो दो नंबर के क्वेश्चन आए हुए थे और दो नंबर के क्वेश्चन में यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपसे पूछा था कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की भूमिका। तो सबसे पहली बात याद रखिए कि क्वेश्चन क्या पूछा है वो, कि यूएनओ में अस्थायी सदस्यों की भूमिका पूछा है वो। ठीक है, यहाँ पर कुछ ये हो सकता है कि कुछ स्टूडेंट आंसर अस्थायी सदस्य कितने हैं, उनकी संख्या कितनी है, ये लिखे होंगे, गलत है ये। यहाँ पर आपको उसने ये नहीं पूछा कि अस्थायी सदस्य कितने हैं या कौन-कौन है, यहाँ पर सिंपल सा उठाया है और बोला है कि अस्थायी सदस्यों की क्या लिखनी थी आपको, भूमिका, कि वो वहां पर क्या रोल अदा करते हैं, मतलब उनका रोल क्या होता है वहां पर। तो सिंपल सा है, यहाँ पर कोई भी कितने सदस्य हैं, सदस्यों की संख्या कितनी है, ये सब कोई मैटर नहीं।
सिर्फ और सिर्फ उनका रोल बताना है आपको, ठीक है। तो यहाँ पर रोल को आप कैसे लिख सकते हो, मैं पूरा आंसर नहीं लिख रहा हूँ, ठीक, मैं जो बोल रहा हूँ उसको ध्यान से सुनिए, ठीक, वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ मेरा पूरा आंसर राइटिंग करना इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पर मैं जिन शब्दों का प्रयोग कर रहा हूँ आप उनको ध्यान से सुनिए, ठीक है, क्योंकि मुझे अच्छे से मालूम है कि कई स्टूडेंट यहाँ पर सदस्यों की संख्या भी लिखे होंगे और जबकि ये गलत है, यहाँ पर संख्या नहीं लिखनी, ठीक है। आपको इसमें ऐसा नहीं कि वो नंबर नहीं देगा, नंबर देगा, मगर ये है कि वो पूछा कुछ और है और आप लिख कुछ और रहे हो। तो यहाँ पर सिर्फ आपको क्या लिखना है, उसकी भूमिका। तो भूमिका में आप क्या लिख सकते थे, भूमिका में आप ये लिख सकते थे कि अस्थायी सदस्यों की भूमिका में पहला ये लिख सकते थे कि क्षेत्रीय संतुलन बना रहता है, ठीक, मैं पॉइंट पे लिख रहा हूं इसको, मैं पूरा आंसर राइटिंग नहीं कर रहा, ठीक है। मैं आपको सिर्फ वहां पर एक कीवर्ड बता रहा हूं कि आप यहां पर क्या लिख सकते थे। तो क्षेत्रीय संतुलन बनाए रखते हैं, पहला पॉइंट ऐसा आ सकता है इस पे। दूसरा आपका पॉइंट आ सकता है कि <clears throat> अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, ठीक है ना, समस्याओं को सुलझाने में मदद करते हैं, कूटनीतिक राजनीति को बढ़ावा देते हैं, ठीक, ओके, क्लियर। यहां पर आपको यही लिखना था और इससे ज्यादा यहां पर आपको आंसर राइटिंग नहीं करनी थी। हाँ, कुछ लोग जरूर ये किए होंगे कि सदस्यों की संख्या लिख दिए होंगे कि 10 सदस्य हैं, जिनमें भारत भी एक सदस्य है, भारत की भूमिका महत्वपूर्ण है। यहाँ पर भारत को लेकर के क्वेश्चन नहीं किया है और ना ही आपसे ये पूछा है कि सदस्यों की संख्या क्या है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ डायरेक्ट रूप से ये पूछा है कि उनका रोल क्या है, किसका, अस्थायी सदस्यों का, किसमें, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में, ना कि संयुक्त राष्ट्र संघ में। ये भी ध्यान दीजिएगा, संयुक्त राष्ट्र संघ नहीं बोला, संयुक्त राष्ट्र की जो सुरक्षा परिषद है उसमें पूछा है अस्थायी सदस्यों की भूमिका, ठीक है ना, जिसमें वो 4-5 सदस्य हैं, स्थायी सदस्य जो है सुरक्षा परिषद में जिनको वीटो का पावर है, ठीक है ना, तो उन्हीं में ही इनका रोल पूछा हुआ है। तो आपको सुरक्षा परिषद मतलब यूएनओ में अस्थायी सदस्यों की भूमिका नहीं बतानी है, यूएनओ का जो एक संगठन है, ठीक है, जो उनका एक पार्ट है, जो क्या है आपका सुरक्षा परिषद से संबंधित, उसमें भूमिका बतानी थी, ठीक है। तो यहां पर भूमिका में आप ये बता सकते हो, ठीक, कि वहां पर अगर सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य होते होंगे तो वहां पर क्षेत्रीय संतुलन बना रहेगा, ठीक, उनमें कूटनीतिक राजनीतिक बढ़ावा होगा, समस्याओं के समाधान में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या होगा, मामलों को जल्दी सुलझाया जा सकता है, ठीक है ना, ओके। तो ये सब बातों को क्या करना था इसमें आपको शामिल करना था। और यहाँ पर अगर ऐसे ही किसी ने आंसर राइटिंग किया होगा तो यहाँ पर उसको दो नंबर मिलना निश्चित है, क्योंकि याद रखिए थर्टी वर्ड के जो क्वेश्चन होते हैं जो पूरे दो नंबर के होते हैं, तो अगर आपने सटीक आंसर वहां पर ए, लिखा है तो पूरे के पूरे दो नंबर आपको मिलते हैं यहाँ पर। और सबसे ज़्यादा नंबर गेन करने वाला यही पोर्शन होता है कि यहाँ पर पूरे के पूरे नंबर मिल जाते हैं। क्लियर? मैं यही बताने के लिए आपको मैं क्वेश्चन का एनालाइज कर रहा हूँ, मैं यहाँ पर किसी प्रकार का पूरा आंसर डिस्क्राइब नहीं कर रहा, ठीक। मैं आपको एक तरीका बता रहा हूँ कि आपने अगर ऐसा लिखा हुआ है तो बेस्ट है, और अगर आपने अगर ऐसा आंसर नहीं लिखा हुआ है तो आप उसको अच्छे से सीखिए, मैं जो बता रहा हूँ उसको ढंग से देखिए, एनालाइज कीजिए, और अगर फ्यूचर में फिर से आपको ये मौका मिले या जिसको मौका मिले वो अपनी आंसर राइटिंग को ऐसे ही करे, ठीक है। क्लियर, समझ में आ गया? तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन क्या था आपका कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्यों की भूमिका, ये हो गया आपका पहला क्वेश्चन। इसके बाद आ जाओ दूसरा क्वेश्चन। अब दूसरा क्वेश्चन तो थोड़ा सा ये था कि इसको पढ़ने पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा था कि एक्चुअल में इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो पढ़ने में कंफ्यूजन क्यों हो रहा था इसको? पढ़ने में कंफ्यूजन ये हो रहा था कि अगर हिंदी मीडियम में इसको पढ़ा जाए तो क्वेश्चन ये है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के संदर्भ में विवादास्पद आधिकारिकता से क्या आशा है, ठीक। तो थोड़ा सा यहाँ पर कंफ्यूजन ये था हिंदी वर्ड में कि ये विवादास्पद अधिकारिता क्या है, ठीक, कि विवादास्पद अधिकारिता क्या है, तो थोड़ा सा कंफ्यूजन तो ये समझ में ही नहीं आ रहा था। तो कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं ना कि अगर उनका हिंदी वर्जन पढ़ो ना, भले हिंदी मीडियम वाले ही क्यों नहीं, जैसे मैं खुद ही हिंदी मीडियम वाला हूँ, ठीक है, बट मुझे अगर हिंदी में वो चीज़ समझ में नहीं आती तो मैं थोड़ा इंग्लिश को देख लेता हूँ, तो इंग्लिश में वो चीज़ आसानी से समझ में आ जाती है। तो यहाँ पर यह है कि अगर आपको हिंदी वर्जन में नहीं समझ में आ रहा है तो आप उसका इंग्लिश वर्जन को देख लो। तो इंग्लिश वर्जन में अगर मैं इसको पढ़ूँ तो यहाँ पर आंसर राइटिंग कैसे होगा, तो ध्यान से देखिए। In relation to international court justice what is meant by contents jurisdiction, ठीक। तो यहाँ पर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के संदर्भ में विवादास्पद अधिकारिता से क्या आशा है, तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि ये विवादास्पद अधिकारिता क्या है। तो इसके कहने का मतलब ये था, क्योंकि आप अगर अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के बारे में ये जानते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय क्या काम करता है, ठीक, तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का काम यह है, इंटरनेशनल कोर्ट का काम यह है कि जितने भी विवादास्पद मैटर होता है, ठीक, ओके, उनको वो सॉल्व करता है, ठीक, उनको सुलझाता है, उनके लिए क्या करता है वो न्याय करता है। जितने भी कैसे भी मैटर होते हैं, विवादास्पद जितने भी मैटर होते हैं, ये उन्हीं को ही सुलझाने का काम करता है। तो यहाँ पर वो घुमाया जरूर है, शब्दों को बड़ा जरूर किया है, मगर वो डायरेक्ट रूप से सिर्फ और सिर्फ आपको ये पूछ रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के कार्य। अगर आप इनडायरेक्ट रूप से देखें तो इसका मीनिंग यही होता है कि उसकी विवादास्पद अधिकारिता जो है उससे क्या आशय है। क्यों? तो विवादास्पद अधिकारिता से आशय कहने का मतलब है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के द्वारा जो विवादित मुद्दों को सुलझाया जाता है, ठीक, जो विवादित मुद्दे होते हैं उनको सुलझाने का जो उसके पास अधिकार है, उसी को यहां पर क्या करना था, आपको एक्सप्लेन करना था। बस इतना करना था कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का काम ही है कि विवादास्पद समस्याओं को सुलझाना, विवादास्पद मुद्दों को या विवादित मुद्दों को लेकर के न्याय करना, ठीक है ना, क्लियर। ये आपको बताना था किसमें, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की विवादास्पद अधिकारिता को लेकर के, ठीक है। तो विवादित मुद्दों को सुलझाने का इसका क्या था, कार्य, और यही इसके अधिकार क्षेत्र से आशय है। यहां पर यही चीजों को आपको क्या करना था, एक्सप्लेन करना था। तो ये आपके क्या हो गए, दूसरे क्वेश्चन हो गए। पहला क्वेश्चन समझ में आया कि उसको कैसे आंसर राइटिंग करना था, और दूसरा क्वेश्चन ये देखो, मुद्दा यहाँ पर ये है कि आपको सबसे पहले अगर आप आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो आप पहले उसके क्वेश्चन को ढंग से पढ़ें, क्योंकि अगर आपने क्वेश्चन को सही तरीके से नहीं पढ़ा है ना, तो भले आपको उसका आंसर मालूम होगा, आंसर परफेक्ट मालूम होगा, मगर आप उसको एक्सप्लेन नहीं कर पाओगे, मतलब आंसर राइटिंग जो है आप सही तरीके से नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो आंसर राइटिंग सही तरीके से करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले आपको क्या, आपको क्वेश्चन को ढंग से समझना पड़ेगा। क्वेश्चन अगर आपने समझा है तो आंसर राइटिंग भी आप अच्छे से कर सकते हैं। चलिए तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं अपन। तो तीसरा क्वेश्चन है शीतकालीन, शीतकालीन ओलंपिक खेल पर टिप्पणी लिखो। यहाँ टीप लिखा है तो टीप नहीं देना है, टीप की जगह क्या है, ये टिप्पणी है। टीप मतलब होता है कि जब हम होटल में जाते हैं तो खाना खाने के बाद वेटर को जो दिया जाता है उसी को बोला जाता है टीप।
मगर यहाँ पर टीप नहीं देना है, तो टिप्पणी। यहाँ से थोड़ा सा मुद्दा चेंज, मुद्दा ये चेंज कि क्वेश्चन क्या पूछा है, क्वेश्चन पूछा है कि शीतकालीन ओलंपिक खेल पर एक टिप्पणी लिखी है, वो टीप लिखा है उसको करेक्शन कर दीजिएगा, सॉरी वो टिप्पणी है, ठीक। तो टिप्पणी, तो लास्ट वाला जो लाइन लिखा हुआ है टिप्पणी, तो सबसे पहले तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए कि यहाँ पर टिप्पणी वर्ड यूज किया है, तो टिप्पणी क्या होती है आपको ये पता होना चाहिए। देखिए यही मेंस है, पता मेंस यही है कि कुछ कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जिसमें लिख देता है विवेचना कीजिए, समीक्षा कीजिए, वर्णन कीजिए, संक्षिप्त वर्णन कीजिए, टिप्पणी कीजिए, ये लास्ट लास्ट में लिखता है। तो स्टूडेंट्स को ये नहीं समझ में आता है कि जो लास्ट में लिखा हुआ है टिप्पणी करना, विवेचना करना, उल्लेख करना, वर्णित करना, तो इसको क्यों लिखा है और इसका अर्थ क्या होता है, क्योंकि आंसर उसी के हिसाब से दिया जाता है। तो पहले तो यहाँ पर यह लिखा हुआ है कि टिप्पणी करना है यहाँ पर, तो आपको ये पता होना चाहिए एक तो टिप्पणी करना है और ऊपर से कितने लाइन में करना है, चार लाइन पे, मतलब थर्टी वर्ड पे करना है। तो टिप्पणी का अर्थ क्या होता है उसके बाद ही आप, भले आपको मालूम होगा कि शीतकालीन ओलंपिक क्या है, मगर याद रखिए उसने लास्ट में क्या लिखा हुआ है, टिप्पणी कीजिए लिखा है। क्या कीजिए, टिप्पणी। तो टिप्पणी का अर्थ ये होता है कि अपनी राय या सलाह देना, एक संक्षिप्त रूप से अपनी राय या सलाह को देना ही क्या कहलाता है, टिप्पणी कहलाता है। तो यहाँ पर जिन भी, मतलब जिस जिस क्वेश्चन के बाद टिप्पणी वर्ड यूज किया है, तो यहाँ पर आपको एक राय देनी थी, एक सलाह देनी थी और अपने विचारों को वहां पर रखना था कि आप क्या सोचते हैं, आप क्या उसके बारे में लिखेंगे या क्या उसके बारे में सोचेंगे। जैसे आपसे किसी ने कोई राय मांगी <clears throat> कि मुझे अच्छे से मेंस की तैयारी करनी है तो मैं क्या करूं, तो उसने आपसे क्या मांगा, एक राय मांगा। अब आपने क्या किया कि आपने उसको क्या दी, एक सलाह दी कि एक काम कर यार कि तू इसकी बुक पढ़, तू उसकी बुक पढ़, उस कोचिंग को ज्वाइन कर, ठीक, ये वाला वीडियो देख, वो वाला वीडियो देख, ठीक, इस सब चीजों को तू करेगा तो क्या होगा कि तेरी तैयारी परफेक्ट हो जाएगी। तो उसने आपसे राय मांगा कि मैं तैयारी कैसे करूं, और आपने उसको बहुत सारे क्या दे दिए, ऑप्शन दे दिए। तो जब आपने उसको जो ऑप्शन दिया तो वो हो गई सलाह, और वही सलाह क्या कहलाती है, टिप्पणी कहलाती है, जिसपे उसने क्या निकाला, एक निष्कर्ष निकाला। क्योंकि टिप्पणी के बाद उसमें क्या निकाला जाता है, रिजल्ट, कि हाँ ये सही कहा।
तो टिप्पणी करना था आपको, तो टिप्पणी मतलब आपको अपनी सलाह यहाँ पर रखनी थी, आपको अपने विचारों को यहाँ पर रखना था। तो शीतकालीन ओलंपिक खेल पर एक टिप्पणी लिखिए, तो यहाँ पर आपको क्या रखनी थी, अपनी एक सलाह रखनी थी, अपनी एक विचार रखने थे कि आप क्या जानते हैं शीतकालीन ओलंपिक के बारे में, और वो भी संक्षिप्त रूप में। तो संक्षिप्त रूप में कहने का मतलब ये हो जाता है कि उस रूप में, मतलब छोटे रूप में ही आप सारी बातों को क्या कर दो, इंक्लूड कर दो कि पढ़ने वालों को, जैसे होते हैं ना संविधान, तो संविधान के बारे में ये कहा गया है कि अगर आपको संविधान समझ में नहीं आ रहा है कि संविधान क्या है, तो आप क्या करो, आप प्रस्तावना पढ़ लो। आप अगर प्रस्तावना पढ़ लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि संविधान क्यों बना, संविधान किसके लिए बना, संविधान क्या दे रहा है और संविधान की विशेषता क्या है। तो प्रस्तावना को मतलब उतने बड़े संविधान को पढ़ने से ज़्यादा अच्छा है, उतने सारे आर्टिकल को समझने से ज़्यादा अच्छा है कि आप एक प्रियम्बल पढ़ लो, प्रस्तावना को पढ़ लो, तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि संविधान क्या है। तो उसी प्रकार से टिप्पणी कि आपको पूरे के पूरे उतने बड़े शीतकालीन ओलंपिक को लेकर के एक छोटे से रूप में एक अपने विचारों को लिखना था और उस विचार में ही वो पूरा का पूरा शीतकालीन ओलंपिक आ जाता। तो यहाँ पर आंसर राइटिंग कैसे करनी थी, ठीक है। देखिए मैं आपको पहले भी बोला कि मैं सिर्फ और सिर्फ आपको यहाँ पर आंसर कैसे लिखने थे आपको ये बताने के लिए आया हूँ। मैं यहाँ पर परफेक्ट आंसर नहीं लिख रहा, क्योंकि मेंस एक ऐसा स्वरूप होता है एग्जाम का जिसमें आपकी आंसर राइटिंग कैसी है, मतलब आपने आंसर क्या लिखा है, आपने कंटेंट क्या डाला है, आपके नज़रों में कंटेंट परफेक्ट है, मगर चेक करने वाले की नज़र में मान लीजिए वो कंटेंट परफेक्ट नहीं है, तो आप वहां पर कुछ नहीं कर सकते। उसको नहीं आया पसंद, उसको आपके कंटेंट पसंद नहीं आए, तो आपको दो की जगह उसने एक नंबर दे दिया। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या करोगे, आप अपनी कॉपी निकलवाओगे और कोर्ट में जाओगे, तो कोर्ट में जाओगे तो चेक करने वाला बोलेगा कि नहीं मुझे नहीं पसंद आया इनका लिखना, तो अब उसको सजा तो मिलेगी नहीं, ठीक। तो यहाँ पर ये होता है कि मैं यहाँ पर आपको अगर मैं आंसर लिख भी दिया तो ये कोई कंफर्म नहीं है कि मेरे आंसर परफेक्ट है, मैं एकदम बेस्ट आंसर लिखा, मगर मैं आपको लिखने का एक तरीका बता सकता हूँ कि आपको आंसर राइटिंग कैसी करनी चाहिए, और आप अगर उसको फॉलो करेंगे तो जरूर आपके नंबर यहाँ पर गेन होंगे। क्लियर? चलिए देखिए, तो शीतकालीन ओलंपिक खेल पर एक टिप्पणी लिखना था, तो आपको पता होना चाहिए कि शीतकालीन ओलंपिक क्या है, यहाँ पर उसकी शुरुआत कब होती है, कब किया जाता है, ये सब कुछ नहीं। तो इसमें आंसर कैसे लिख सकते हैं, एक विशेष प्रकार का, एक विशेष प्रकार का ओलंपिक है, मैं पूरा नहीं लिख रहा हूं, क्लियर पॉइंट पॉइंट लिख रहा हूं, जिसमें जिसमें अधिकांश खेल, जिसमें अधिकांश खेल बर्फ पर खेले जाते हैं। कुछ खेलों के नाम डाल दो, जैसे figure skating, ice hockey, alpine skating आदि। एवं इसकी शुरुआत 1924 में फ्रांस में हुई तथा इसे नॉर्डिक गेम्स भी कहा जाता है। बस सिंपल सिंपल। और यहां पर ये आपका पूरा का पूरा शीतकालीन ओलंपिक शामिल हो गया कि ये एक विशेष प्रकार का ओलंपिक है जो सामान्यतः इसमें अधिकांश खेल, अधिकांश वर्ड यूज किया हूं मैं, याद रखिएगा, संपूर्ण खेल नहीं, अधिकांश खेल बर्फ पे खेला जाता है, जैसे फिगर स्केटिंग, अल्पाइन स्केटिंग, फिर उसके बाद आइस हॉकी आदि। तथा इसकी शुरुआत 1924 फ्रांस में हुई। इसे प्राचीन समय में या इसका पुराना नाम नॉर्डिक्स गेम भी है। बस यहाँ पर आपको ये पूरा का पूरा शामिल हो गया, क्या चीज, शीतकालीन ओलंपिक। इसी को बोलते हैं टिप्पणी। अपनी राय, अपनी सलाह, अपनी सोच को आंसर में लिखना ही टिप्पणी कहलाता है। क्लियर, समझ में आ रहा है? चलिए नेक्स्ट, हॉकी में पेनल्टी शूट आउट क्या है? तो ये भी थोड़ा सा क्या है कि एक ऐसा क्वेश्चन है जिसके आंसर मुझे ऐसा लगता है कि कई लोग सिर्फ यही लिखे होते हैं कि किसी प्रकार खेल में अगर हॉकी में क्या बोलते हैं कुछ भी गलती होने पर अंपायर द्वारा दी गई एक सजा, मतलब अंपायर द्वारा दिया गया एक सजा, एक प्रकार का पेनल्टी, एक प्रकार का स्वरूप है, खेल का एक स्वरूप है जिसमें क्या किया जाता है, गोल किया जाता है, केवल एक गोल पोस्ट पर कौन खड़े रहता है, गोलकीपर। मगर इसके आंसर राइटिंग ऐसे नहीं है। आपको पूछा गया है कि पेनल्टी शूट आउट क्या है, तो आपको यहाँ पर पेनल्टी शूट आउट पे क्या लिखना था कि <clears throat> स्ट्राइकिंग पोजीशन पर, मैं थोड़ा सा इंग्लिश वर्ड यूज कर रहा हूं, तो देखिए यहां पर एक सवाल और आ जाता है कि क्या हम अगर हिंदी में आंसर राइटिंग कर रहे हैं तो क्या बीच-बीच में हम इंग्लिश वर्ड यूज कर सकते हैं? जी बिल्कुल कर सकते हैं, बिल्कुल कर, कर, कर सकते हैं। यहाँ पर ये नहीं है कि आप अगर हिंदी में लिख रहे हो तो आप पूरा का पूरा हिंदी में ही लिखो, नहीं। अगर आपको कुछ शब्द ऐसे लगते हैं कि थोड़े उटपटांग है या आपको वो हिंदी में नहीं बन रहे, तो आप उसका इंग्लिश वर्जन भी लिख सकते हो, आप उसको इंग्लिश में भी एक दो वर्ड को यूज कर सकते हो। याद रखिएगा यहाँ पर किसी प्रकार का कोई नंबर नहीं कटेगा।
ठीक, तो यहां पर कैसे लिखते कि एक स्ट्राइकिंग पोजीशन पर अगर कोई गलती होती है तो अंपायर द्वारा क्या दिया जाता है, पेनल्टी शूट आउट दिया जा सकता है, परंतु वह गलती 25 मीटर के दायरे में हो, ये एक कीवर्ड 25 मीटर के दायरे में हो एवं एवं गोल पोस्ट से 10 मीटर दूर पर बैक लाइन में गेंद रखी जाती है, जिसके पश्चात खिलाड़ी को गोल में हिट करना होता है। ये होता है पेनल्टी कॉर्नर। दो कीवर्ड, एक तो आप वो दायरा बताओ कि कितने मीटर की दूरी पर गलती होने पर स्ट्राइकिंग पोजीशन से 25 मीटर, दूसरा गेंद को कहाँ रखते हैं जब अंपायर पेनल्टी का शूट आउट दे देता है तो बैक लाइन में गेंद को रखी जाती है, जो गोल पोस्ट से कितना मीटर की दूरी पे होता है, 10 मीटर की दूरी पर होता है, जिसके पश्चात खिलाड़ी को क्या करना पड़ता है, गोल में हिट करना होता है। यही कहलाता है पेनल्टी कॉर्नर। ये अगर ऐसा अगर किसी ने आंसर लिखा हुआ है तो बिल्कुल चिंता मत करें, उसको दो में दो जरूर मिलेगा, दो में दो उसको नंबर जरूर मिलेगा अगर ऐसा किसी ने आंसर किया है तो। देखो क्वेश्चन को समझा रहा हूं ना मैं, और इसके आंसर को अगर किसी के लिख रहा हूं तो आपको सिर्फ ये देखना है कि इसको उतारिए मत, पहली बात तो ये है, ठीक। किसी किसी को अगर लिखना है तो लिख ले, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि ये दोबारा रिपीट तो होने वाला नहीं है क्वेश्चन, मेंस है ना, दोबारा रिपीट तो होगा नहीं, रिपीटेशन तो नहीं होगा। मगर फिर भी अगर किसी को लिखना है तो लिख ले, मगर यहाँ पर आप ये समझिए कि हमको आंसर को कैसे लिखना है, ये आप समझिए। और क्वेश्चन को अगर मैं खुद पढ़ रहा हूँ तो मैं खुद उसका आंसर को कैसे एक्सप्लेन करूँ, ये चीजें मैं आपको बता रहा हूँ, तो उस चीज को समझने पे ज्यादा कॉन्सेंट्रेट कीजिए। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं अपन। पांचवा क्वेश्चन था कि आईएमएफ पर, एक फिर देखिए क्या लिखा है, आईएमएफ पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो मुझे अच्छे से मालूम है, जहां तक अब इतने साल से पढ़ा रहा हूं तो थोड़ा सा मुझे नॉलेज जरूर हो गया है, तो मैं जहां तक ये समझ रहा हूं कि इस आंसर को लिखने की शुरुआत कुछ स्टूडेंट कैसे किए होंगे मैं आपको बता रहा हूं। कुछ स्टूडेंट यहां पर शुरुआत में लिखे होंगे कि इसका गठन कब हुआ, 1945 में, मतलब उन्होंने इसके गठन को ही पहले लाइन पे लिख दिया होगा कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का गठन 27 दिसंबर 1945 को किया गया।
यहां से शुरुआत किए होंगे कई स्टूडेंट। याद रखिए ये भी एक आपके लिए कीवर्ड है कि कभी भी अगर आपसे इस प्रकार के क्वेश्चन पूछता है, किसी संस्था को लेकर के क्वेश्चन पूछता है और आपको पता है कि इसका गठन क्या है, इस तारीख को हुआ है, तो कभी भी गठन या उसके फाउंडेशन डेट को कभी भी शुरुआत में नहीं लिखना, शुरुआत में उसको नहीं लिखा जाता। क्लियर है? तो यहां पर पूछा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष पर एक संक्षिप्त टिप्पणी, तो मैं अच्छे से जानता हूं, मैं समझ रहा हूं गलती हुई है, स्टूडेंट लोग से गलती हुई है, हो जाती है, इंसान है, गलती तो होती है, कोई दिक्कत नहीं। अगर कोई पहली बार लिख रहा है आंसर तो वो ज़्यादा निराश भी मत होए कि सर तो कुछ और बता रहे हैं, मैं तो कुछ और लिख के आया हूँ, ठीक है सर वैसे ही बता रहे हैं जैसा मैं लिखा हूँ, तो उसमें निराश होने वाली बात नहीं है, होता है। मगर ये है कि एक तरीके से आपको एक सीख है कि आपको क्या करना है फ्यूचर में, अगर ऐसा इस प्रकार का कोई चीज़ आए तो आपको वहाँ पर सुधार करना है। क्लियर है? तो यहाँ पर कई स्टूडेंट क्या किए होंगे, डेट से शुरुआत किए होंगे। डेट से कभी भी आंसर की शुरुआत नहीं की जाती, ध्यान दीजिएगा, डेट से कभी भी आंसर की शुरुआत नहीं की जाती। अब यहाँ पर अगर आपको लिखना था तो आप यहाँ पर शुरुआत कैसे करते, शुरुआत ऐसे करते कि अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष पर संक्षिप्त टिप्पणी है। तो यह एक अंतर्राष्ट्रीय, एक वैश्विक संस्था है जो अपने सदस्य देशों को आर्थिक और तकनीकी सहायता प्रदान करता है तथा अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष का, अब यहाँ पर, अब यहाँ पर जैसे यहाँ पर इसको लिख दो कि यह एक वैश्विक संस्था है जो अपने सदस्य देशों को आर्थिक व तकनीकी सहायता प्रदान करता है। अब यहाँ पर आपने मान लीजिए डेढ़ लाइन में इतना लिख लिया। अब यहाँ पर क्या कर सकते हो कि लिख सकते हो कि इसका गठन 27 दिसंबर 1945 को किया गया तथा यह अंतर्राष्ट्रीय, यह अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विनिमय दर को स्थिरता के साथ-साथ विकास पर भी बल देता है। इसकी मुद्रा एसडीआर है जिसमें dollar yen pound, dollar yen pound, ठीक, ओके क्लियर, ये चीज शामिल है। तो ये क्या कर सकते हो, इसको इस तरीके से आंसर राइटिंग कर सकते हो। शुरुआत कभी भी फाउंडेशन ना, फाउंडेशन से या फाउंडेशन डेट से नहीं करनी चाहिए।
ये आपका क्या हो सकता, बेहतरीन आंसर हो जाता कि ये एक अंतर्राष्ट्रीय वैश्विक स्तर की संस्था है जो आर्थिक अपने सदस्य देशों को आर्थिक तकनीकी सहायता प्रदान करता है। इसका अब दूसरे लाइन से इसका गठन इतने तारीख को किया गया, या विनिमय दर पर, विनिमय दर के साथ साथ विनिमय दर को की स्थिरता के साथ साथ विकास पर भी बल देता है। इसकी मुद्रा एसडीआर है, जिसमें आपका <clears throat> pound, तेन, एन जो भी है वो चीज क्या है इसमें शामिल है। बस ये आपका हो जाता आंसर, जिसमें ये पता चल जाता कि ये क्या देता है, एक प्रकार से लोन प्रदान करता है, आर्थिक सहायता प्रदान करता है अपने सदस्य देशों को, मगर आर्थिक के साथ साथ उन्हें तकनीकी सहायता भी प्रदान करता है। ये राष्ट्र देशों के मतलब सदस्य देशों के विकास पर भी बल देता है, उनके महत्व पर भी बल देता है। ये अंतर्राष्ट्रीय विनिमय दर को स्थिरता प्रदान करता है और इसकी मुद्रा ये है। बस यहाँ पर ये छोटे रूप में क्या हो जाता, पूरा का पूरा आईएमएफ शामिल हो जाता। बस ये आपको करना था। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब ये थोड़ा सा करंट लेवल पर क्वेश्चन था कि वैश्विक व्यापार अधिनियम प्रणाली, ग्लोबल सिस्टम ऑफ ट्रेड से आप क्या समझते हैं। मतलब यहां पर पूछ रहा है क्वेश्चन, ये नहीं बोल रहा है कि क्या है, क्वेश्चन ये नहीं पूछा है कि जीएसटीपी क्या है, इसमें ये पूछ रहा है कि आप क्या समझते हो इससे, आपकी नजर में ये क्या है। आपको यहां पर ये आंसर लिखना था, ये क्या है, क्या काम करता है, इसका उद्देश्य क्या है, ये सब यहां पर आंसर राइटिंग नहीं करनी थी। यहां पर आपको अपनी राय देनी थी कि आप इससे क्या समझते हो, कि आपके लिए या ये क्यों बना है, यहां पर आपको ये बताना था। तो जैसे आप जानते हैं, ठीक है, कि ये क्या है, ये यूएनओ के द्वारा गठित है, ये जो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देने के लिए, मगर अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में वो भी किस कौन से अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए, तो ये डेवलपिंग कंट्रीज के लिए, विकासशील देशों में व्यापार, मतलब विका-, विकासशील देशों के मध्य, मध्य व्यापार को बढ़ावा देने के लिए है, और टैरिफ, जो अंतर्राष्ट्रीय टैरिफ सिस्टम है ना, उसे हटाने के लिए, ताकि व्यापार का क्या हो सके, आदान प्रदान एक देश से दूसरे देश में व्यापार किया जा सके, ये इसके लिए बना था। अब यहाँ पर आपको अपनी क्या देनी थी कि आप उसमें क्या समझते हो, तो इसमें आप क्या लिखते कि जीएसटीपी, मतलब उसका पूरा नाम लिखते कि क्या, कि global system of trade, uh, preference, जो विकासशील देशों के मध्य व्यापार को सुगम बनाने तथा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर टैरिफ प्रणाली या सिस्टम को खत्म करने के लिए लाया गया था, जिससे दो देशों के मध्य, विकासशील देशों के मध्य व्यापार की बाध्यता को या टैरिफ बाध्यता को समाप्त किया जाए।
मेन मकसद था टैरिफ में जो प्रॉब्लम आती थी कि एक देश से दूसरे बीच के भी जो टैक्स का सिस्टम जो लागू हुआ था कि व्यापार करने पर, उसको खत्म करने के लिए कि व्यापार क्या हो सके, सुगमता से हो सके, किसी प्रकार की कोई कठिनाई ना आए, इसके लिए इसको लाया गया था। तो यहाँ पर आपको सिर्फ यही लिखना था और इससे आपके क्या हो जाते हैं, आंसर हो जाते हैं कि यहाँ पर यह भी नहीं था कि आप ये बता रहे हो कि ग्लोबल ट्रेड मतलब जीएसटीपी क्या है, या आप यहाँ पर ये नहीं बता रहे हो, ठीक। तो ये आपकी क्या हो जाते, आंसर हो जाती। क्लियर है? चलिए, समझ में आ रहा है आप लोग को कि कैसे करना है आंसर राइटिंग। यही चीजें आप लोग को सीखनी है। देखो, गले की हड्डी है प्री, प्री जो है ना वो गले की हड्डी है, सिर्फ वही हड्डी है। अगर वो थोड़ा सा निकल गया तो मेंस ज्यादा हार्ड नहीं है, क्योंकि मेंस में 70% क्वेश्चन मतलब 70% सिलेबस जो होता है वो हम प्री में कवर कर लेते हैं। फंसते कहाँ पर है हम कि हम जब 70% प्री में ही कवर कर लेते हैं फिर भी हमसे मेंस क्लियर नहीं होता। रीजन ये हो जाता है कि हम आंसर को कैसे लिखना है ये चीजें नहीं सीख पाते, और हमसे पूछा कुछ और है, हम बता कुछ और रहे हैं, तो आपको नंबर कैसे मिलेगा। अब इसी क्वेश्चन में पूछा है कि वैश्विक व्यापार अधिनियम प्रणाली से आप क्या समझते हैं, मतलब यहाँ पर आपको ये बताना था कि आपको अपनी सोच बतानी थी ना, मगर यहाँ पर कई लोग लिखे होंगे इसकी परिभाषा कि ये क्या है, क्या है लिखे होंगे, तो क्या है नहीं बताना है आपको, वो डायरेक्ट आपसे पूछ रहे हैं कि आप क्या सोचते हो उसके लिए। तो यहाँ पर अपने आप की सोच को, अपने विचारों को यहाँ पर आपको क्या करना था, एक्सप्लेन करना था। तो यहाँ पर आपके आंसर परफेक्ट हो जाते। यही चीजें सिखाना है मेरे को और यही चीजें आपको भी सीखना है, तब आपका सिलेक्शन कंफर्म है कि आपकी आंसर राइटिंग मतलब मेंस का पेपर फिर आपका नहीं बिगड़ता या नहीं बिगड़ेगा। क्लियर? चलिए आगे बढ़ते हैं। उसके बाद खंड दो आ गया, सेक्शन टू। शब्द सीमा आपकी कितनी है, साठ, और नंबर थे चार। ठीक, अब इसमें देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चन था। तो सबसे पहला क्वेश्चन इसमें यह था कि अर्जुन पुरस्कार पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो यहां पर भी <clears throat> जैसे मैंने पहले इससे पहले क्वेश्चन में कहा था कि कई लोग लिख दिए होंगे फाउंडेशन डेट, तो यहाँ पर भी शुरुआत यही हुई होगी कि इसकी शुरुआत इतने तारीख से हुई थी, 1961 से हुई थी। ये खेल में दिया जाने वाला एक उत्कृष्ट पुरस्कार है। बस उसके बाद फिर उसके पूरे के पूरे किस किस को दिया गया है ये लिखते, पहला पुरस्कार कब दिया गया ये लिखते, वर्तमान में कितने लोग को दिया गया ये लिखते।
मगर ये आपका परफेक्ट आंसर नहीं होता। आंसर जरूर होता, नंबर आपको इसमें जरूर मिल जाते हैं, मगर हमको एक केवल नंबर नहीं पाना है, हमको एक परफेक्ट नंबर पाना है। हमको उतना नंबर पाना है कि अगर ये चार नंबर का क्वेश्चन है तो मुझे कम से कम गिरी सी गिरी हालत में तीन तो मिलना ही चाहिए, तीन साढ़े तीन तो मिलना ही चाहिए। मुझे ऐसे आंसर लिखने हैं यहाँ पर। तो वो कैसे लिखेंगे? तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है? तो क्वेश्चन ये है कि अर्जुन पुरस्कार पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो अर्जुन पुरस्कार पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखने की शुरुआत कहाँ से करते हैं आप? कि यहाँ पर शुरुआत ये करते कि खेलों में दिया जाने वाले, दिए जाने वाले राजीव गांधी, जो अभी वर्तमान में ध्यानचंद हो गया, तो ध्यानचंद लिख सक, लिख लेना, ध्यानचंद लिख सकते हैं। खेलों में दिए जाने वाले ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार के पश्चात भारत का दूसरा सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है, जो खिलाड़ियों को उनके लगातार चार साल तक उत्कृष्ट प्रदर्शन, खेल भावना तथा अनुशासन के लिए दिया जाता है। ये लाइन अगर आपने लिखा है शुरुआत में, मतलब ये दो लाइन या तीन लाइन में आपने ये लिखा है, तो ये आपकी बेस्ट लाइन है। क्योंकि याद रखिए, पढ़ने वाला कभी भी पूरा का पूरा आंसर नहीं पढ़ता, वो शुरुआत के एक दो लाइन में ही समझ जाता है कि बंदे को सब चीज मालूम है। तो आपको यहाँ पर ये लाइन लिखनी थी कि खेलों में दिए जाने वाले उत्कृष्ट पुरस्कारों में से राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के पश्चात दिया जाने वाला भारत का दूसरा उत्कृष्ट पुरस्कार है, जो खिलाड़ियों के लगातार चार साल तक, याद रखिए ये वर्ड याद रखिएगा कि लगातार, ये कब दिया जाता है? जब कोई खिलाड़ी लगातार चार साल तक उत्कृष्ट प्रदर्शन करता है, खेल भावना बना के रखता है, अनुशासन के साथ खेलता है, तो ही उसको दिया जाता है ये पुरस्कार। और ये राष्ट्रीय पुरस्कार के रूप में दिया जाता है, मतलब राष्ट्रीय खेल के विजेता को दिया जाता है। ठीक, पहले इस, फिर इसके बाद यहाँ पर ये लिख देते कि इसकी शुरुआत 1961 में हुई थी, ये यहाँ पर लिख देते, ठीक है ना, क्लियर। जिसमें क्या था आपका कि पहले पाँच लाख रुपए पुरस्कार दिया जाता था, अभी वर्तमान में कितना दिया जाता है, पंद्रह लाख दिया जाता है। इसकी राशि बढ़ा दी गई है, जिसमें नगद राशि के साथ-साथ अर्जुन की एक कांस्य प्रतिमा, कौन सी प्रतिमा, कांस्य प्रतिमा दी जाती है, और इसके पश्चात एक प्रशस्तित प्रमाण पत्र भी दिया जाता है। ये यहाँ पर ये लाइन हो जाती है आपकी।
कि खेलों में दिया जाने वाला उत्कृष्ट पुरस्कार, और उसके बाद फिर ये, और फिर इसके बाद ये लाइन, ये यहाँ पर आपका परफेक्ट आंसर बन जाता, किसको लेकर के, अर्जुन पुरस्कार को लेकर के। और ये लाइन तो जरूर लिखना था आपको कि लगातार चार सालों तक खेलों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के पश्चात इसमें खेल भावना अनुशासन के लिए भी, मतलब खेल भावना अनुशासन उत्कृष्ट प्रदर्शन तीनों को देखकर ही क्या दिया जाता है, आपका अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है। ये आपको वहां पर मेंशन करना था, तो फिर आपका यहाँ पर क्या हो जाता है, ये परफेक्ट आंसर हो जाता। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनेस्को के कार्यों का वर्णन। फिर वही कौन सा आठवें नंबर का क्वेश्चन है, साठ शब्द है, यूनेस्को के कार्यों का वर्णन करना है। यहां पर फिर आप ध्यान दीजिएगा कि सिर्फ और सिर्फ क्या बोल रहा है, उसके कार्य। कौन है यूनेस्को ये नहीं बताना है, किसका संगठन है ये नहीं बताना है, भारत से कितने लोग, कितने अंतर्राष्ट्रीय मतलब स्मारक को यूनेस्को ने शामिल किया ये नहीं बताना है। यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ यूनेस्को क्या कार्य करता है और किसके लिए कार्य करता है ये बताना है आपको। तो यहाँ पर आप आंसर कैसे लिखते कि यूनेस्को के कार्य अगर आपको पूछा है तो आप आंसर क्या लिखते हैं, यहाँ पर आंसर ये लिखते कि यूनेस्को शिक्षा, समाज, विज्ञान, संस्कृति को बढ़ावा देने का कार्य करता है, साक्षरता के लिए कार्यक्रम आयोजित करता है, ऐतिहासिक इमारतें, भवनों, पार्कों का संरक्षण करता है। ये आपको क्या करना था, लिखना था आंसर में कि सिर्फ यूनेस्को के कार्य बताने थे कि शिक्षा, यहाँ पर ध्यान दीजिए स्वास्थ्य से रिलेटेड कोई कार्य नहीं करता ना, स्वास्थ्य वर्ड यूज नहीं करना। तो शिक्षा, समाज, विज्ञान, संस्कृति को बढ़ावा देने का कार्य करता है, उनको संरक्षण प्रदान करता है, साक्षरता के लिए समय समय पर विभिन्न विभिन्न जगहों पर कार्यक्रम आयोजित करता है तथा यह ऐतिहासिक इमारतों, पार्कों, भवनों का संरक्षण का कार्य भी करता है। तो ये सब चीज़ों को क्या करना था, यहाँ पर मेंशन करना था आपको। तो सिर्फ उसके कार्यों को ही क्या करना था, एक्सप्लेन करना था, बस इतने में आपको नंबर मिल जाता आराम से, किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं होती। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको अगर मेरे हिसाब से अगर देखा जाए तो इसको ना लॉन्ग आंसर में देना था।
लॉन्ग आंसर में ये बहुत अच्छा रहता, या तो इसको एकदम शॉर्ट आंसर में देता थर्टी वर्ड में, और या तो इसको लॉन्ग आंसर में देता। तो ये एकदम करंट लेवल का क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या पूछा है आपसे कि विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा वर्ष 2022 के विश्व स्वास्थ्य दिवस पर दिए गए थीम पर एक टिप्पणी लिखिए। तो फिर से यही क्वेश्चन आ गया है, क्या लिखना है आपको? टिप्पणी, और किस पे लिखना है? थीम पर। तो 2022 के विश्व स्वास्थ्य दिवस पर जो थीम था उस पे टिप्पणी लिखनी थी, ना कि विश्व स्वास्थ्य संगठन पर। ध्यान दीजिएगा, दोनों अंतर है। आपको डब्ल्यू एच ओ के ऊपर टिप्पणी नहीं लिखनी थी कि डब्ल्यू एच ओ ये है, डब्ल्यू एच ओ ये काम करता है, ऐसा है वैसा है, ये नहीं लिखना था। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो 2022 में विश्व स्वास्थ्य दिवस पर जो थीम रखा गया था उस थीम को आपको एक्सप्लेन करना था। और थीम का क्या था? थीम ये था, हमारा ग्रह हमारा स्वास्थ्य। मतलब मेन मकसद उसका क्या था? मेन मकसद उसका मोटो क्या था? आपका स्वास्थ्य पर। किस पे था उसका मकसद? स्वास्थ्य पर मकसद था उसका। मतलब हेल्थ को लेकर के क्या किया गया था? 2022 का विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया था। तो इसी पर आपको एक्सप्लेन करना था पूरा का पूरा आंसर, कितने वर्ड में? 60 वर्ड में। क्लियर? तो यहाँ पर आप क्या लिखते कि विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा 2022 में, ठीक, 2022 में दिए गए विश्व स्वास्थ्य दिवस थीम हमारा ग्रह हमारा स्वास्थ्य पूर्णतः मानव जीवन के स्वास्थ्य पर निर्भर था, जिसका उद्देश्य स्वास्थ्य को बनाए रखना तथा क्योंकि हाल ही में, ऐसा करके हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा एक रिपोर्ट के अनुसार विश्व में हर साल लगभग, याद रखिए एक और बात आपको बता रहा हूं कि अगर कभी भी आप अगर आंसर राइटिंग कर रहे हैं और वहां पर आपके पास कभी कोई डाटा से रिलेटेड आपको कोई पॉइंट वहां पर लिखना है, तो याद रखिए हमेशा डाटा को कैसे लिखेंगे, अप्रॉक्स में लिखेंगे, लगभग वर्ड यूज जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपको ये कैसे मालूम है कि जो आप डाटा लिख रहे हैं वो एकदम एक्चुअल राइट है, तो एक्चुअल डाटा किसी के पास नहीं होता, तो यहाँ पर आप लगभग वर्ड यूज जरूर करेंगे। क्लियर है? तो यहाँ पर आप क्या लिखते हैं कि डब्ल्यू एच ओ की रिपोर्ट के अनुसार हर साल लगभग तेरह अरब, हर साल लगभग तेरह अरब मौतें किससे, पर्यावरण के असंतुलन के कारण होती है, मतलब पर्यावरण के परिवर्तन के कारण होती है, जिसमें मुख्य रूप से जलवायु परिवर्तन भी एक कारण है जो मानवीय स्वास्थ्य पर सबसे बड़ा क्या है? एक कारण है, जो मानवीय मानवीय मौतों का सबसे प्रमुख कारण है। तो 2022 में विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा हमारा ग्रह हमारा स्वास्थ्य थीम पर क्या किया गया, विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए गए, जिसका उद्देश्य मानवीय स्वास्थ्य की सुरक्षा करना था। ये आपके पूरे के पूरे आंसर हो जाते। तो यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ का ना कोई जिक्र आ रहा है, मतलब उसके ना कार्यों का जिक्र आ रहा है, ना उसके उद्देश्यों का जिक्र आ रहा है, सिर्फ इस थीम को ही क्या कर दिया गया, पूरा एक्सप्लेन कर दिया गया। यही करना था आपको इसके आंसर राइटिंग में कि ये हमारा ग्रह हमारा स्वास्थ्य। और सही भी बात है, आजकल छोटी-छोटी मतलब ना छोटी-छोटी एज कहने का मतलब ये कि आजकल ऐसा सुनने में आता है कि 12-13 साल 14 साल की उम्र में हार्ट अटैक आ जा रहा है। जो कभी 35 साल 40 साल की उम्र में आता था, अब वो 12-13 साल की उम्र में हार्ट अटैक आ जा रहा है। तो ये क्या है? ये स्वास्थ्य ही है, मतलब ये जलवायु परिवर्तन व एटमॉस्फेयर के चेंजेस के कारण ही है, लोगों के खान पान के बदलाव के कारण है। तो ये स्वास्थ्य पर बहुत बड़ा क्या कर रहा है, नुकसान पहुंचा रहा है। तो ये क्यों? कि हमारा ग्रह कहने का मतलब क्या है कि हमें अपने आसपास की चीज़ों को सुरक्षित करना है, क्योंकि अगर आसपास के पेड़ पौधे नहीं सुरक्षित होंगे तो ग्रह के अंदर ही है, ग्रह ही है वो, तो वो जब सुरक्षित नहीं होंगे तो हमारा स्वास्थ्य कैसे सुरक्षित होगा? तो हमारा ग्रह हमारा स्वास्थ्य, ये क्या था, इसका एक मुख्य मोटो था इस स्वास्थ्य दिवस के अवसर पर। तो उसी मोटो के ऊपर आपको क्या करना था, पूरा का पूरा आंसर एक्सप्लेन करना था। बस यहाँ पर डब्ल्यू एच ओ का कोई जिक्र नहीं करना था, मतलब उसके कार्यों का कोई जिक्र नहीं करना था, बस। फिर उसके बाद नेक्स्ट, नेक्स्ट है आपका सेक्शन थर्ड है, उत्तर सीमा 100 शब्द है और अंक कितनी है, 8 अंक है और उत्तर सीमा 100 शब्द है। अब इसमें आंसर राइटिंग और इसमें क्वेश्चन क्या थे और इसमें आंसर राइटिंग आपको कैसी करनी थी, चलिए देखते हैं अपन। मेरे ख्याल से जो मैं चीज़ समझाना चाह रहा हूँ आपको, मुझे ऐसा लग रहा है कि आप उस चीज़ को धीरे-धीरे समझ रहे हैं और मैं यही चाहता हूँ कि आप उस चीज़ को समझो। प्री पास हो जाना कोई बहुत बड़ा काम नहीं है, पहली बात याद रखिए। मुख्य रूप से जब तक आप अपने पद पर नहीं बैठ जाते तब तक आप क्या हैं, आप कुछ ही नहीं हैं। ये वास्तविकता है। हमें ऐसा लगता है कि हम प्री पास हो गए हैं, हमने मेंस में आंसर परफेक्ट लिखा हुआ है, तो कई लोग को ये उम्मीद भी है, होनी भी चाहिए, उम्मीद होनी भी चाहिए कि मेंस मैंने बेस्ट लिखा है और मेरा सिलेक्शन होगा, ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि उम्मीद पर दुनिया कायम है, उम्मीद पे दुनिया कायम है, तो आपको ये उम्मीद होनी चाहिए। मगर कुछ लोग यहाँ पर क्या हो रहे होंगे, थोड़े से निराश कि नहीं मैंने आंसर राइटिंग अच्छी नहीं लिखी होगी, ऐसा वैसा मेरे को कम नंबर आएगा। देखो सबसे पहले तो आप याद रखो कि आपने सब्जेक्टिव पेपर दिया है और सब्जेक्टिव पेपर को आप ज़्यादा से ज़्यादा एक एनालाइज कर सकते हो कि हाँ मुझे लगभग इतना मिल सकता है या मुझे मेरे को इतना मेरा आ सकता है, मगर आप एकदम परफेक्ट रूप से एनालाइज नहीं कर सकते।
इसीलिए मैं यहाँ पर हर क्वेश्चन को पूरा एक्सप्लेन, मतलब उसकी पूरे आंसर राइटिंग नहीं कर रहा हूँ। मैं यहाँ पर आपको वो चीज़ समझाना चाह रहा हूँ कि आप यहाँ पर ये देखिए कि हमको कैसे आंसर को लिखना था या हमें कैसे आंसर लिखना चाहिए। ये चीज़ सिखाने के लिए मैं आया हूँ, क्योंकि ये कोई ज़रूरी नहीं कि मैंने जो आंसर अगर मैंने लिखा है, मान मैंने भी मेंस दिया है, मैंने भी मेंस दिया है और अगर मैंने वो आंसर वहाँ पर लिखा हुआ है तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि मेरे आंसर को सामने चेक करने वाला पसंद करे। हो सके उसके लिए वो परफेक्ट ना हो, मगर हाँ वो मेरी आंसर राइटिंग को पसंद जरूर करेगा कि मैंने वही लिखा है जो वो चाहता है या जो वो देखना चाहता है। तो मुझे नंबर किसमें मिल जाएगा, मेरी आंसर राइटिंग पर, कि मैंने वही चीज़ें डाली है, भले सरल शब्दों को यूज़ करके मैंने उसको लिखा है, मगर वो समझ गया उसको। बोलते हैं ना कि कम्युनिकेशन तब तक कंप्लीट नहीं होता जब तक सामने वाला आपकी बातों को ना समझे। तो आपकी आंसर राइटिंग भी तब तक कंप्लीट नहीं होती जब तक आपने जो लिखा है वो सामने वाला उसको समझ ना पाए। और यही चीज़ें मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि आपको वो लिखना है कि पढ़ने वाले को एक लाइन अगर पढ़े ना तो आप उसको पता चल जाना चाहिए कि बंदे को नॉलेज है, बंदे को सब कुछ आता है। वो एक लाइन में ही समझ जाएगा कि आपने आंसर राइटिंग परफेक्ट की है। और वही चीज़ मैं आपको सिखाने के लिए आया हूँ यहाँ पर। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थोड़ा बीच बीच में प्रवचन करना भी जरूरी हो जाता है। चलिए देखते हैं। मौजूदा भू राजनीतिक परिदृश्य में ब्रिक्स के महत्व पर प्रकाश डालिए। तो ब्रिक्स के महत्व पर प्रकाश डालना है, वो भी कैसा, प्रेजेंट, वर्तमान में। वर्तमान में ब्रिक्स का क्या डालना है, महत्व डालना है, किसमें, राजनीतिक परिदृश्य में। तो आपको तो पता है कि ब्रिक्स क्या है, कौन-कौन देश इसमें शामिल हैं, ठीक। तो यहाँ पर आपको जैसे अभी हाल ही में बैठक हुई ब्रिक्स की, वर्चुअल बैठक हुई, तो आपने उसको अगर देखा होगा या आप उसके बारे में जानते हैं तो वहाँ पर बैठक भारत के द्वारा हुआ, ठीक। तो उसमें आप अपनी क्या डालो, आप उसमें आंसर राइटिंग में क्या करो कि यहाँ पर एट द प्रेजेंट ब्रिक्स के जो जो कार्य हो रहे हैं, जैसे आपको मालूम है कि ब्रिक्स में कितने देश हैं, तो ब्रिक्स में आपका ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना, साउथ अफ्रीका, और ये टोटल विश्व की कुल जनसंख्या के आप बयालीस प्रतिशत जोड़ते हैं। लगभग विश्व के व्यापार में, मतलब अंतर्राष्ट्रीय बिजनेस में लगभग सात परसेंट इनका योगदान है, लगभग, परफेक्ट नहीं है, याद रखिएगा। तो आपको ये सब चीज़ें मालूम है।
क्लियर। और ये जो इसमें जो देश हैं, ठीक, तो सबके सब कैसे हैं, एक आपके विकासशील देश हैं, विकसित देश नहीं है इसमें, बी आर आई सी एस। तो इन सब देशों की भूमिका में, मतलब वर्तमान में राजनीति, मतलब विकसित देशों के तहत को लेकर के कि डेवलप कंट्रीज में ब्रिक्स की क्या भूमिका, और ब्रिक्स के कारण डेवलप कंट्री में या अंतर्राष्ट्रीय व्यापार में, अंतर्राष्ट्रीय शांति व्यवस्था में, अंतर्राष्ट्रीय इकोनॉमिक्स में क्या प्रभाव पड़ा और क्या प्रभाव पड़ रहा है। तो इन सब चीज़ों को एनालाइज करके आप यहाँ पर क्या करते, आंसर को एक्सप्लेन करते। किस किस मुद्दों पर आंसर को एक्सप्लेन करते, एक राजनीतिक परिदृश्य पर, इसी राजनीतिक परिदृश्य पर क्या आ जाता आपका, इसी राजनीतिक परिदृश्य पर आपका आ जाता अर्थव्यवस्था, मतलब आर्थिक मुद्दा आ जाता, कूटनीतिक मुद्दा आ जाता, आतंकवादी मतलब शांति व्यवस्था वाला मुद्दा आ जाता। किसके, ब्रिक्स के परिप्रेक्ष्य में, क्योंकि यहाँ पर जो सदस्य हैं वो सब कैसे हैं, विकासशील देश हैं। तो यहाँ पर एक तरीके से आपसे ये पूछ रहा है कि विकासशील देशों का वर्तमान राजनीति में, और वर्तमान राजनीति कहने का मतलब ये है आपका क्या चीज, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर की राजनीति, उस पर क्या प्रभाव है। तो इसको यहाँ पर ये चीजों को क्या करके एनालाइज करके आंसर को लिख देना था आपको। ये आपके हो जाते परफेक्ट आंसर हो जाते। बस इतना आपको यहाँ पर करना था। तो इसीलिए क्वेश्चन अगर पढ़ो तो पहले क्वेश्चन को समझो और थोड़ा सा क्या करो, उसको एनालाइज करो, तब देखिएगा कि अगर जो चीज़ आप नहीं भी पढ़े हो तो वो चीज़ वहां पर अगर क्वेश्चन को एनालाइज कर रहे हैं तो भी आंसर क्या हो जाता है, हमारी समझ में आ जाता है और हम आंसर को एक्सप्लेन कर देते हैं। तो क्वेश्चन को समझना इंपॉर्टेंट है। क्लियर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है। अब ये नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारतीय क्रिकेट में मिताली राज की उपलब्धि। तो थोड़ा सा हंसने वाला मुद्दा ये है कि करंट के जो क्वेश्चन होते हैं और खासकर जो स्पोर्ट्स पोर्शन होता है, तो स्पोर्ट्स पोर्शन जो होता है वो लड़कियों का बहुत कमजोर होता है। ऐसा एक सर्वे में पता चला, मतलब अब सर्वे कौन किया ये मत पूछना, मगर एक सर्वे में ये पता चला कि जो स्पोर्ट्स पोर्शन होता है वो लड़कियों का बहुत कमजोर होता है, है ना। तो यहाँ पर स्पोर्ट्स में पूछा भी है तो एक लड़की को ही पूछा है, और वो कौन है, मिताली राज। तो यहाँ पर आपको मिताली राज की उपलब्धि, ठीक, और उसका क्या बताना था, योगदान को बताना था कि उसने भारतीय क्रिकेट में क्या योगदान दिया और फिर उसके बाद उन्हें इस योगदान के लिए क्या-क्या उपलब्धि मिली। तो सबसे अच्छी बात यह है कि इसको दो तरीके से आप क्या कर सकते थे, आंसर कर सकते थे। पहला ये था कि उपलब्धि को लेकर के, दूसरा ये था योगदानों को लेकर के।
सौ शब्दों में क्वेश्चन था, तो पहला उपलब्धि को लेकर के और दूसरा योगदान को लेकर के। तो सौ शब्द मतलब लगभग मान के चलिए दस से ग्यारह लाइन या बारह लाइन, ठीक। तो आधे लाइन में मतलब लगभग पाँच से छः लाइन में, पाँच से छः लाइन में आप क्या लिखते, आप इसकी पहली <clears throat> उपलब्धियों को लिखते कि इसको क्या-क्या उपलब्धि हासिल हुई है। तो 6000 रन बनाने वाली पहली महिला, 200 वनडे खेलने वाली पहली महिला, दस हजार ज़्यादा दस हजार रन बनाने वाली पहली महिला, ठीक। इसके बाद इनको जो क्या मिल चुका है, अर्जुन पुरस्कार मिल चुका है, पद्मश्री मिल चुका है, ये इनके पुरस्कारों को लिखते। तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ उन्होंने क्या-क्या उपलब्धियां हासिल की हैं। विजडन क्रिकेट 2015 में शामिल होने वाली पहली महिला, सबसे कम उम्र में मतलब 21 वर्ष की उम्र में 100 वनडे मतलब सौवां टेस्ट खेल रही थी और इसको कप्तान बनाया गया था। तो सबसे कम उम्र में कप्तान बनने वाली सबसे यंगेस्ट भारतीय महिला है ये कप्तान बनने वाली। लगातार सात अर्धशतक लगाने वाली पहली महिला है, मतलब पहली महिला भी बोल सकते हैं, और लगातार सात सदस्य, सात सत, अर्धशतक हाफ सेंचुरी लगाने वाली पहली क्रिकेटर भी बोल सकते हैं, पुरुष और महिला दोनों को मिला करके, क्योंकि कंटिन्यू सात अर्धशतक लगाने का इनका रिकॉर्ड को तोड़ा था इंजमाम उल हक ने, पाकिस्तान के थे। उन्होंने कंटिन्यू पहले इन्होंने लगाया लगातार सात अर्धशतक कंटिन्यू मैच में, मतलब लगातार सात मैच में सात अर्धशतक उन्होंने लगाया था, और फिर इनके रिकॉर्ड को तोड़ा था इंजमाम उल हक ने, जो पाकिस्तान के क्रिकेटर रह चुके थे। तो ओवरऑल मेल और फीमेल दोनों में ही लगातार सात अर्धशतक लगाने वाली पहली क्रिकेटर है ये विश्व की, चाहे वो पुरुष को लो चाहे वो महिला को लो, ये उनकी उपलब्धि है। क्लियर। तो इन चीज़ों को आपको क्या करना था, एक्सप्लेन करना था। फिर इसके बाद इसके योगदान को, तो इनके योगदान में क्या लिखते कि भारत की महिला कप्तान रह चुकी है, विश्व कप में ले जा चुकी है, सेकंड रैंक में ला चुके हैं, मतलब बहुत सारे इसके क्या कर सकते थे आप इसको एक्सप्लेन, मतलब इनकी योगदानों को एक्सप्लेन करते। ये नहीं बताना था कि इनका जन्म यहाँ हुआ, ये यहाँ से क्रिकेट खेली, पहला वनडे इन्होंने <clears throat> आयरलैंड के खिलाफ खेला, हैदराबाद में रही, हैदराबाद में क्रिकेट खेली, ये सब चीज़ें नहीं बताना था, ये सब नहीं एक्सप्लेन करना था। पहला कब खेली, आखिरी कब खेली, ये सब चीज़ें एक्सप्लेन नहीं करना था। सिर्फ और सिर्फ उन्होंने क्या क्या अचीवमेंट हासिल किया, ये चीज़ों को उसमें एक्सप्लेन करना था बस। और ये इनका अचीवमेंट था कि 200 वनडे खेलने वाली, फिर 6000 रन बना ली, 10000 रन बनाने वाली, विजडन क्रिकेट में शामिल होने वाली, ये सारी चीज़ें, लगातार सात अर्धशतक लगाने वाली, ये चीज़ें इनकी उपलब्धियां थी, इन चीज़ों को यहाँ पर एक्सप्लेन करना था। तो आपके यहाँ पर क्या हो जाते, ये आंसर बन जाते। बस यहाँ पर इनका जन्म, इनका कहाँ रहती है, ये सब चीज़ें एक्सप्लेन नहीं करना था। पहला वनडे कब खेली, आखिरी वनडे कब खेली, पहला शतक कब लगाया, दूसरा शतक कब लगाया, पहला शतक कब लगाया, ये सब चीज़ें नहीं लिखना था यहाँ पर, सिर्फ अचीवमेंट को बताना था उनकी। ये चीज़ें मैं आपको समझाने चाहता हूँ। चलिए नेक्स्ट, अब आ जाओ। यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो है आपका 125 शब्द का और 10 अंक का था, और यहाँ पर था अथवा, मतलब दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आपको क्या करने थे, सॉल्व करने थे। तो चलिए, और दोनों ही क्वेश्चन बहुत ही जबरदस्त थे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन ये था आपका कि कोविड महामारी को नियंत्रण करने विश्व स्वास्थ्य संगठन की भूमिका का परीक्षण कीजिए, और दूसरा इसमें अथवा करके था, दोनों में से एक बनाना था कि क्वाड क्या है, विश्व की सुरक्षा चुनौतियों को हल करने में तथा शक्तिशाली देशों में संतुलन बनाए रखने में इसकी क्या भूमिका है। तो पहले एक एक क्वेश्चन को देखते हैं अपन। चलिए, तो पहला क्वेश्चन था, मतलब 125 वर्ड में दोनों में से एक लिखना था, मैं दोनों को बता रहा हूं उसके आंसर को कैसे लिखते हैं आप लोग, ठीक है। देखिए, तो कोविड महामारी को नियंत्रण करने विश्व स्वास्थ्य संगठन की भूमिका का परीक्षण कीजिए। क्या करना था? परीक्षण किसकी? डब्ल्यू एच ओ की। क्यों करना था? क्योंकि उसने कोविड महामारी को नियंत्रण करने के लिए जो जो काम किया वो सही है कि नहीं, या सही तरीके से किया कि नहीं। तो आप यहाँ पर इसके कार्यों का परीक्षण 5 तरीके से कर सकते थे, मतलब 5 पॉइंट लिखते और पांचों पॉइंट में उसके पूरे कार्यों का, मतलब कोविड को रोकने के कार्यों का क्या हो जाता, परीक्षण हो जाता। तो 5 में क्या क्या लिखते? पहला पॉइंट ये लिख देते कि, एक मिनट बता रहा हूं, उचित अनुशासन तथा मिथ्या या भ्रामक सूचना को रोकना, स्वास्थ्य कर्मियों का परीक्षण, ए, उनको प्रशिक्षण प्रदान करना, स्वास्थ्य कर्मियों को प्रशिक्षण प्रदान करके उन्हें कोविड को रोकने के लिए प्रशिक्षित करना, प्रशिक्षित किया मतलब करना नहीं किया। तीसरा, निर्धन और गरीब, निर्धन या गरीब देशों की सहायता की, वैक्सीन की, वैक्सीन का परीक्षण के उस, मतलब वैक्सीन का जो उसने परीक्षण किया उसकी उपलब्ध, उसकी, उसका परीक्षण करते, वैक्सीन को, वैक्सीन की जांच, ठीक, जरूरतमंद देशों को सहायता, किसे? जरूरतमंद देशों को सहायता कैसे पहुंचाया ये बताते, वैक्सीन का परीक्षण कैसे किया, निर्धन लोग तक कैसे सहायता पहुंचाई, स्वास्थ्य कर्मियों के लिए उसने क्या-क्या नियम कानून बनाए, उचित अनुशासन कैसे अपनाया, कैसे उसके भ्रामक विज्ञापनों को मतलब भ्रामक सूचनाओं को उसने रोका। तो इन पांच तरीकों से क्या करते आप डब्ल्यू एच ओ के, अ, जो कोविड को रोकने का जो उसने कार्य किया उसका परीक्षण कर सकते थे। तो इसको पांच पॉइंट में लिख देते, पांच पॉइंट में आराम से आपके आंसर परफेक्ट हो जाते और ये आपके 125 वर्ड में आ ही जाते, पाँच में 125 आ जाता, मतलब एक को आप 25-25 क्या करते लाइन में लिख देते तो आपके क्या हो जाते, ये आंसर हो जाते। तो इसको क्या करते, पांच तरीके से हम एक्सप्लेन आराम से कर सकते थे। पॉइंट में भी इसको लिखते ना आप तो भी आपको क्या मिल जाता, इसमें नंबर मिल जाता। जरूरी नहीं था कि आप पूरा का पूरा सीक्वेंस में लाइन में लिखो, पॉइंट में भी इस तरीके से जैसे 125 वर्ड है तो आप उसको पॉइंट में लिखते तो भी आपका आंसर परफेक्ट बन जाता, मगर पॉइंट में लिखना ज़्यादा अच्छा हो जाता क्योंकि यहाँ पर क्या करना था, इसका परीक्षण करना था। तो परीक्षण करने के लिए हमको ये तो पता होना चाहिए कि इसने कार्य क्या-क्या किया और उस कार्य में उसको कितनी सफलता मिली, तभी तो आप उसका परीक्षण कर पाओगे। तो उसको आप क्या करते, पांच पॉइंट में एक्सप्लेन करते, हो जाता आंसर। सिंपल था ये। मतलब इस बार का सेवेंथ पेपर का जो क्वेश्चन था ना वो ज़्यादा हार्ड नहीं था, बस यहाँ पर थोड़ा सा समझने की देरी थी कि आप अगर क्वेश्चन को समझ जाते या अच्छे से समझ करके उसको लिखते तो बहुत अच्छे नंबर इसमें आराम से आ जाते। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ये समझ में आ गया। तो ऐसे तरीके से क्या करते हैं आप इस आंसर को एक्सप्लेन करते। चलिए इसी में एक था आपका अथवा करके, दो दोनों में से एक बनाना था, जिसने दोनों बनाया है और अच्छा बनाया है, मुझे इतना उम्मीद है कि आपने आंसर राइटिंग जरूर अच्छी की होगी। क्लियर। फिर भी अगर आपको कुछ यहाँ पर कमी लग रही होगी तो आप उसको यहाँ पर देख करके अपना एनालाइज कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर दूसरा अथवा वाला क्वेश्चन है तो वो है कि क्वाड क्या है, विश्व की सुरक्षा चुनौतियों को हल करने में तथा शक्तिशाली देशों में संतुलन बनाए रखने में इसकी क्या भूमिका है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले तो ये बताना था कि क्वाड क्या है। तो यहाँ पर क्या लिखते कि यह एक चतुर्भुज सुरक्षा क्षेत्र है, या इसको ऐसे लिखते इसे चतुर्भुज सुरक्षा क्षेत्र के नाम से, या इसे की जगह क्वाड लिख सकते थे। क्वाड को तीन तरीके से, देखिए एक ही लाइन को मैं तीन तरीके से एक्सप्लेन कर सकता हूँ, या मतलब तीन तरीके से बता सकता हूँ। जैसे इसको ये लिख सकते थे, यह एक चतुर्भुज सुरक्षा क्षेत्र है, या तो इससे शुरुआत करते, या इसे चतुर्भुज सुरक्षा क्षेत्र के नाम से भी जाना जाता है, इससे शुरुआत भी कर सकते थे, और या ऐसे शुरुआत करते कि क्वाड को, क्वाड जिसे चतुर्भुज सुरक्षा क्षेत्र कहा जाता है, इसमें अंतर्राष्ट्रीय स्तर में, मतलब इसमें विकसित और विकासशील देशों को शामिल किया गया, जिसमें भारत, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया शामिल है। इन चार देशों का नाम लिखते, बस आपको ये लिखना था कि क्या है ये। यह एक चतुर्भुज सुरक्षा क्षेत्र है जिसमें चार विकसित, मतलब इसमें विकासशील और विकसित देशों के सदस्य देश शामिल हैं, जिसमें ये चार सदस्य हैं। क्लियर? बस इतना बता करके रख देना था। ये क्यों बना, इसका उद्देश्य क्या है कि भारत और प्रशांत महासागरीय क्षेत्रों की सुरक्षा सुरक्षा, ये सब चीजें नहीं बतानी थी। क्या है और इसमें कौन शामिल है, बस इतना बता के एक दो लाइन में, मतलब मैक्सिमम आपको यहाँ पर ये दो लाइन में इसको कंप्लीट कर देना था। किसको? क्वाड को। दो लाइन से ज्यादा नहीं, ज्यादा से ज्यादा हो गया तो ढाई लाइन, इससे ज्यादा इसको नहीं लिखना था। पूरा का पूरा आंसर डिपेंड था किस पे, नेक्स्ट वाले लाइन पे। मगर इसका डेफिनेशन सिर्फ इतना कि क्वाड क्या है, ये दो लाइन में खत्म हो जाता, ठीक। और पूरा का पूरा आंसर किस में जाता आपका, पूरा का पूरा आंसर जाता आपके उस वाले में। अब वो वाला लाइन क्या है, वो लाइन है आपका कि विश्व की सुरक्षा चुनौतियों को हल करने में तथा शक्तिशाली देशों में संतुलन बनाए रखने में इसकी क्या भूमिका है। तो पहले तो आप ये देख लो कि क्वाड में सदस्य देश कौन है। तो क्वाड में जो सदस्य देश हैं इसमें दो तो आपके विकसित देश हैं, मतलब इसमें से एक तो महाशक्तिशाली देश है, वो कौन सा है आपका, अमेरिका। अब यहाँ पर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है वो कि विश्व की सुरक्षा चुनौतियों को हल करने में तथा शक्तिशाली देशों में संतुलन, मगर विश्व की सुरक्षा चुनौती और क्वाड का गठन ही क्या किया गया था कि प्रशांत क्षेत्र को सुरक्षित रखने के लिए, प्रशांत क्षेत्र में सुरक्षा को बनाए रखने के लिए भारत और प्रशांत क्षेत्र के मध्य सुरक्षा को लेकर के बनाया गया था इसको। तो इस क्षेत्र में जितने भी देश आते हैं और इसमें से भी उस वहां से भी देश शामिल है, इसमें भारत भी शामिल है, अमेरिका भी शामिल है, जापान और ऑस्ट्रेलिया भी शामिल है। तो विश्व स्तर पर इसकी भूमिका क्या हो जाती कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे भी इसमें क्या है आपके विकसित देश, जो सबसे महाशक्तिशाली देश अमेरिका भी इसका सदस्य है, तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संतुलन बनाए रखने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, क्योंकि महाशक्तिशाली देशों में या विकसित देशों में सबसे प्रमुख देश जो अमेरिका है वो स्वयं इसका क्या है, एक तरीके से सदस्य ही है। भारत जो एक उभरती हुई, जो दूसरी या ये बोल सकते हैं कि आर्थिक रूप से उभरती हुई एक नई अर्थव्यवस्था वाली देश बनने जा रही है या बन रही है, तो ये भारत जो विश्व की सर्वाधिक दूसरी सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला देश है। जापान जो तकनीकी में सबसे एक्सपर्ट है, मतलब सबसे ज़्यादा आगे है, वो भी इसका सदस्य है। ऑस्ट्रेलिया जो धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। तो इन सारे देशों की विशेषताओं को इंक्लूड करके और ये कैसे आतंकवाद या शांति व्यवस्था को बनाए रखते हैं या आतंकवाद को समाप्त करने के लिए जो भी इन्होंने काम किया या शांति व्यवस्था के लिए जो भी काम कर रहे हैं, उन सारी बातों को क्या करते हैं यहाँ पर आप शामिल करते हैं और इसके द्वारा किए जाए किए गए कार्यों को क्या करते हैं यहाँ पर एक्सप्लेन कर देते हैं। बस इतना करना था इसके आंसर में। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड था ये वाला पोर्शन, मतलब जो लास्ट क्वेश्चन है ये थोड़ा सा ऐसा था कि इसमें आपको सोचने पे ज़्यादा ये मजबूर करता कि एक्चुअल में ये कैसे उसको ये कर रहा है। तो इसके लिए आपको सबसे पहले ये पता होना चाहिए था कि क्वाड है क्या और इसकी शक्ति मतलब इसके कार्य क्या है, इसके अधिकार क्या है और ये काम क्या करता है। इतनी चीज़ें अगर आपको ये मालूम हो जाएगी तो आराम से आप इसके आंसर को विश्व परिप्रेक्ष्य में लिख सकते हैं। बस इतना आपको क्या करना था, यहाँ पर आंसर राइटिंग करनी थी। यही चीज़ें आपको धीरे-धीरे सीखनी है कि अगर आपने अभी तक अगर मेंस लिख रहा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर जिसने मेंस नहीं लिखा है और वो तैयारी कर रहा है तो वो बिल्कुल इस चीज़ को एनालाइज करे, इस वीडियो को देखे और उस चीज़ को समझे कि कैसे आंसर लिखना है। क्योंकि सेवेंथ पेपर को मैं पहले भी आपको बताया हूँ कि मार्केट में इसको लेकर के एक परफेक्ट कोई बुक नहीं है। जैसे बाकी सब सब्जेक्ट की बुक मिल जाएगी आपको, मगर एक परफेक्ट बुक सेवेंथ पेपर को लेकर के कहीं नहीं है। तो वही चीज़ें आपको करनी है और चीज़ें सीखनी है कि इसमें अगर क्वेश्चन आ रहा है और पूछ रहा है तो मुझे उसकी आंसर राइटिंग कैसे करनी है। तो Part-2 का ये आपका एनालाइज था और मुझे ये उम्मीद है कि आपको ये ज़रूर पसंद आया होगा। आप इस चीज़ से ज़रूर सीखे होंगे कि हमें कैसे आंसर राइटिंग करनी चाहिए या अगर आपने मेंस लिखा है तो हमने आंसर राइटिंग कैसी की है। ये दोनों ही चीज़ें आपने बहुत अच्छी से सीखी होंगी, मैं इस बात की पूरी उम्मीद करता हूँ। तो अपन नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको Part-3 के क्वेश्चन को एनालाइज करूंगा, उसको भी अच्छे से देखिएगा, समझिएगा, और अगर जिसने मेंस लिखा है तो वो उसको जब उसको भी देखे और जिसने नहीं लिखा है वो भी उस वीडियो को जरूर देखे ताकि उस चीज़ को वो सीख सके कि आंसर राइटिंग कैसे करनी चाहिए। इतना तो मुझे लग रहा है कि आपको समझ में आई है। तो नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी। मैं दिनेश पांडे आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। जय छत्तीसगढ़। और जय छत्तीसगढ़ मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि हम पीएससी की तैयारी कर रहे हैं ना, फिर इसी की तैयारी कर रहे हैं और CGPSC का मेंस लिख रहे हैं। हमें काम भी कहाँ करना है, छत्तीसगढ़ में ही करना है। तो हमें अपने राज्य को, हमें अपने राज्य की जयकार तो बोलनी ही चाहिए। तो जय छत्तीसगढ़। फिर आपसे मुलाकात होगी और फिर उसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो पे भी, मतलब नेक्स्ट पार्ट थ्री पर फिर से ऐसी चर्चा करेंगे। तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और किसी प्रकार का अगर कोई आपको डाउट है या कुछ आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट्स पर ज़रूर बताइए, मैं आपको उसका आंसर ज़रूर दूंगा। तब तक के लिए आपसे अलविदा, फिर मुलाकात करेंगे। Thank you.